Hello and welcome everyone. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में हम शुरू करने जा रहे हैं Class 9 Beehive के English chapter The Bond of Love को। ये जो चैप्टर है स्टूडेंट्स, ये एनिमल लव के ऊपर बेस्ड है। केनिथ एंडरसन का लिखा हुआ ये एक चैप्टर है और इस चैप्टर को हम दो पार्ट्स में डिस्कस करने वाले हैं। ये इस चैप्टर का पार्ट वन वीडियो है, पार्ट टू का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आपकी क्लास के साइंस के, एसएस के, मैथ्स के, इंग्लिश के काफ़ी कंटेंट हमने आपके लिए अवेलेबल करवा रखे हैं, तो उनके लिए आप इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स को ज़रूर से ज़रूर चेक कीजिएगा। वहां आपको अलग-अलग सब्जेक्ट्स के अलग-अलग लिंक्स देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा chapter The Bond of Love. सबसे पहले देखिए नरेटर क्या कहता है, I will begin with Bruno, my wife's pet sloth bear. मैं इस कहानी की शुरुआत करता हूँ, इस चैप्टर की शुरुआत करता हूँ ब्रूनो से। ब्रूनो जो था वो मेरी वाइफ का पेट स्लॉथ बेयर था, पालतू भालू था मेरी वाइफ का। I got him for her by accident. मुझे मेरी पत्नी के लिए वो भालू बाय एक्सीडेंट मिला। मतलब ऐसा नहीं था कि हमारी कोई प्लानिंग थी बेयर को पालने की, ऐसा नहीं था कि मैं किसी दुकान में जाके उसको खरीद के लेके आया था और पहले से प्लान किया था। कुछ ऐसा हुआ, कुछ ऐसा इंसिडेंट हुआ, कुछ ऐसी घटना हुई कि मुझे वो बेयर मिला और मैंने अपनी वाइफ को उसको पालने के लिए दे दिया। दो साल पहले we were passing through the sugar cane fields near Mysore. Mysore के गन्ने के खेतों के से गुजर रहे थे हम लोग। People were driving away the wild pigs from the fields by shooting at them. लोग जो है वो जंगली सुअरों को अपने खेतों से बाहर खदेड़ रहे थे, बाहर निकाल रहे थे, उनके ऊपर शूट करके, उनके ऊपर गोलियां वगैरह चला रहे थे। Some were shot and some escaped. कुछ सुअरों को गोली मार दी गई, जान से मार दिया गया उनको, जबकि कुछ सुअर जान बचा के खेतों से भाग गए। We thought that everything was over when suddenly a black sloth bear came out panting in the hot sun. हमें लगा कि सब कुछ नॉर्मल हो गया है, वाइल्ड पिग्स, जंगली सुअर खेतों से निकल चुके हैं। जब हम सोच रहे थे कि सब कुछ नॉर्मल हो चुका है, तभी अचानक एक काले रंग का स्लॉथ बेयर, काले रंग का स्लॉथ भालू जो है वो हाँफते हुए, दौड़ते हुए, हाँफते हुए, गर्मी से परेशान होते हुए हमारी तरफ दौड़ा आता हुआ हमें दौड़ता आता हुआ हमें दिखाई दिया। Now I will not shoot at a sloth bear wantonly, but unfortunately for the poor beast, one of my companions did not feel the way that way about it and promptly shot the bear on the spot. मैं किसी स्लॉथ बेयर को wantonly, wantonly का मतलब बिना किसी वजह के, जानबूझ के नहीं मारूंगा, लेकिन उस बेचारे पुअर बीस्ट, देखिए पुअर बीस्ट क्यों कहा है, पुअर इसीलिए क्योंकि वो मारा गया, बीस्ट इसलिए क्योंकि वो खतरनाक जंगली जानवर है। लेकिन उस खतरनाक जानवर की, उस खतरनाक बेचारे जानवर की किस्मत अच्छी नहीं थी कि मेरे एक साथी को ऐसा नहीं लगा उसे देख के, और मेरे एक साथी ने प्रॉम्प्टली यानी अचानक जल्दबाजी में उसके ऊपर गोली चला के उसको जान से मार डाला। As we watched the fallen animal, we were surprised to see that the black fur on its back moved and left the prostrate body.
जैसे ही हम उस गिरे हुए और मरे हुए जानवर को देख रहे थे, तभी हम सब हैरान हुए ये चीज़ देख के कि एक उसके पीठ से काले रंग की फर का एक हिस्सा हिला और उसके शरीर से अलग हो गया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उस भालू की पीठ पे उसका एक छोटा बच्चा सवार था, ठीक है, वो दिखाई नहीं दे रहा था शुरू में बच्चा, लेकिन जैसे ही उस भालू को, बैर को गोली लगने से डेथ हो गई, तो उस भालू के मरने के बाद वो भालू तो गिर गया। प्रोस्टेट बॉडी का मतलब वो बॉडी जो है वो नीचे गिर गई और उसकी माँ का जो सिर था वो नीचे की तरफ था, औंधे मुँह गिरी हुई थी उसकी जो बैर की लाश है वो औंधे मुँह गिरी हुई थी, ठीक है। और जैसे ही वो मरी, उसकी मदर मरी, वो जो बच्चा जो पीठ के ऊपर था वो अपनी माँ की बॉडी से अलग होके आ गया। Then we saw it was a baby bear. हमने देखा कि ये एक भालू का बच्चा है। That had been riding riding on its mother's back when the sudden shot had killed her. और ये बच्चा अपनी मदर की पीठ की सवारी कर रहा था जब अचानक गोली लगने से उसकी मौत हो गई। The little creature ran around its prostrate parent making a pitiful noise. जो ये छोटा बच्चा था ये अपनी माँ के चारों तरफ, प्रोस्टेट पेरेंट यानी मरी हुई माँ के चारों तरफ जो है दौड़ रहा था, पिटीफुल यानी ऐसी आवाज़ें निकाल रहा था जिसपे किसी को भी दया आ जाए। I ran up to it to attempt a capture. मैं दौड़ के उसके पास गया पकड़ने के लिए। It scooted into the sugar cane field. Scooted का मतलब तेजी से भाग जाना, ठीक है। वो अचानक दौड़ के गन्ने के खेत में भाग गया वो बच्चा। Following it with my companions I was at last able to grab it by the scruff of its neck. मैंने और मेरे साथियों ने उसका गन्ने के खेत में पीछा किया और आखिरकार उसकी गर्दन से मैंने उसको पकड़ लिया। While it snapped and tried to scratch me with its long hooked claws. ठीक है, इसने अपने आप को छुड़ाने की कोशिश की, इसके जो लंबे और हुक्ड यानी हुक शेप के, हुक शेप के जो पंजे थे उनसे मुझे मारने की, उनके, उनसे मुझे चोट पहुंचाने की कोशिश भी की उस बच्चे ने, लेकिन वो ऐसा कर नहीं पाया। वो put it, we put it in one of the gunny bags we had brought and when I got back to Bangalore I duly presented it to my wife. मैंने उसको एक गनी बैग में डाल दिया, एक बोरे में डाल दिया मैंने उस बेबी बेयर को, और जब मैं बेंगलोर वापस अपने घर पहुंचा तो मैंने अपनी वाइफ को वो as a present, as a gift दे दिया। She was delighted, मेरी वाइफ काफ़ी खुश थी। She at once put a coloured ribbon around its neck. मेरी वाइफ ने ये पक्का करने के लिए कि वो मेरा पेट बेयर है, उसके गले पे एक कलर्ड रिबन, रंगीन रिबन बांध दिया। रिबन अक्सर पेट एनिमल्स को बांधा जाता है। And after discovering the cub was a boy she christened it Bruno. और ये पता लगने के बाद कि वो एक बेबी बॉय है, बेबी बेयर बॉय है वो, यानी वो एक नर भालू है, नर भालू का बच्चा है, ठीक है, तो उसने उसका नाम रखा ब्रूनो। ये पता लगने के बाद कि वो नर बच्चा है, नर भालू है, उसका नाम उसकी बीवी ने रखा Bruno. Bruno soon soon took to drinking milk from a bottle. Bruno ने जल्दी, क्योंकि वो छोटा बच्चा था, तो उसने बॉटल से दूध पीना शुरू कर दिया ब्रूनो ने। It was but a step further and within a very few days he started eating and drinking everything else. ये तो सिर्फ एक कदम था, बोतल से दूध पीने की शुरुआत एक कदम था सिर्फ।
कुछ ही दिनों के बाद उसने हर चीज़ खानी पीनी शुरू कर दी। देखिए बच्चों, बेयर्स जो होते हैं वो ओमनीवोरस एनिमल्स होते हैं, यानी वो मांस वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन हर चीज़ खाते हैं वो, ठीक है। तो हर, लगभग हर चीज़ उसने खानी शुरू कर दी। And everything is the right word. और जब मैं कह रहा हूँ कि वो हर चीज़ खा जाता था तो ये बिल्कुल सही शब्द है, क्यों for he ate porridge made from any ingredients, क्योंकि वो पोरिज, दलिया या खिचड़ी या खीर जो भी चीज़ भी चीज़ से बनी होती थी वो खा जाता था। वेजिटेबल्स खा जाता था, फ्रूट्स, नट्स, मीट, पोक उसको काफ़ी पसंद था, करी खा जाता था वो, राइस खा जाता था, कॉन्डिमेंट्स, कॉन्डिमेंट्स का मतलब चाहे कितनी भी स्पाइसी हो चाहे कितनी भी कम स्पाइसी हो खा जाता था वो। चिलीज, मिर्चें खा जाता था, bread, eggs, chocolate, sweets, pudding, ice cream, etcetera etcetera etcetera. ये तीन बार एटसेट्रा रखने का मतलब है पता नहीं क्या क्या खा जाता था। इतनी लंबी लिस्ट है कि पूरी की भी नहीं जा सकती। एज फॉर ड्रिंक, और जहाँ तक पीने का सवाल है वो milk, tea, coffee, lime juice, aerated water, ठीक है, एरेटेड वाटर मानी जिस जो फिजी वाटर होता है वो, butter milk, beer, alcoholic liquor, alcohol तक पी जाता था वो। And in fact anything liquid, कोई भी लिक्विड दे दो उसको पी जाता था उसको। It all went down with relish, वो रेलिश का मतलब होता है खुशी से, खुशी से उसको पी जाता था। The bear became very attach to our two Alsatian dogs, जो वो भालू था वो हमारे दो पालतू अल्सेशियन डॉग्स का काफ़ी अच्छा दोस्त बन चुका था। अल्सेशियन एक डॉग ब्रीड का नाम होता है। तो जो नरेटर है उसके घर में दो अल्सेशियन पालतू कुत्ते हैं, बेयर और उन कुत्तों में काफ़ी अच्छी दोस्ती हो गई थी। And to all the children of the tenants living in our bungalow, और किराएदार रहते थे उनके बंगलों में, नरेटर के बंगलों में कुछ किराएदार रहते थे, तो जो बच्चे थे किराएदारों के वो भी उस बेबी बेयर के साथ बहुत खेला करते थे। He was felt quite free in his younger days and spent his time in playing, running into the, uh, into the kitchen and going to sleep in our beds. जब वो छोटा बच्चा था तो उसको काफ़ी फ्री टाइम दिया हमने, काफ़ी फ्री छोड़ा उसको। कभी भी उसके आ, मतलब वाइल्ड नेचर की वजह से, क्योंकि था तो वो जंगली जानवर ही, लेकिन इस वाइल्ड नेचर की वजह से हमने उसके साथ कोई गलत जैसे सलूक नहीं किया, हमने उसको फ्री छोड़ दिया। जब वो छोटा था तो वो घर में चारों तरफ खेलता रहता था, किचन में भागता रहता था और हमारे बेड पे जाके भी सो जाता था। One day an accident befell him, एक बार एक दुर्घटना हो गई उसके साथ। I put down poison barium carbonate to kill the rats and mice that had got into my library. मैंने बेरियम कार्बोनेट, जो कि एक पॉइजनस सब्सटेंस होता है, चूहों को मारने के लिए यू मैंने वो रख रखा था क्योंकि मेरी लाइब्रेरी में चूहे हो गए थे। Bruno entered the library and he as he often did he ate some of the poison. उसने कुछ जहर खा लिया। ब्रूनो घूमता घामता लाइब्रेरी में पहुंचा, उसने वो देखा कि वहाँ पे कुछ रखा हुआ है, ठीक है, उसकी आदत तो थी ही हर चीज़ खाने की और हर चीज़ पीने की, तो वो कुछ बेरियम कार्बोनेट खा जाता है। Paralysis set in to the extent that he could not stand on his feet. जैसे ही उसने वो बेरियम कार्बोनेट थोड़ा खाया तो उसको पैरालिसिस हो गया और वो अपने पैरों पे खड़ा नहीं हो पा रहा था। But he dragged himself on his stumps.
to my wife, लेकिन वो किसी न किसी तरीके से, स्टम्प्स का मतलब जितना भी शरीर, जितना भी पैरों का हिस्सा उसको काम कर रहा, का काम कर रहा था, उनसे अपने शरीर को घसीट घसीट के वो मेरी वाइफ तक किसी तरीके से पहुँच गया। मेरी वाइफ ने मुझे कॉल किया। I guessed what had happened, और जैसे ही मैंने, अ, ब्रूनो की तबीयत देखी, मुझे पता चल गया कि ये पक्का इसकी आदत तो है ही कुछ भी खाने और कुछ भी पीने की, इसने पक्का वो बेरियम कार्बोनेट खा लिया होगा जो मैंने, अ, लाइब्रेरी में रखा था। Off I rushed in the car to the vet's residence. Off I rushed in the car, मैं फटाफट उस भालू को लेके कार की तरफ दौड़ा। वेट्स, वेट, वेट बोलते हैं जानवरों के डॉक्टर को, ठीक है। तो मैं वेट के पास गया, वेट के घर पे गया। अ केस ऑफ पॉइजनिंग, एक जहर खाने का केस था, और टेम बेयर, पालतू भालू, barium carbonate, what to do, ठीक है। मैंने फटाफट जाते ही वेट को बताया कि सर, अ, पॉइजनिंग का केस है, एक पालतू भालू है, उसने बेरियम कार्बोनेट खा लिया है। मतलब मैंने, अ, थोड़े शब्दों में पूरी बात कह डाली ताकि जल्दी से जल्दी उसका इलाज हो सके। Out came his medical books, उस वेट ने अपनी मेडिकल बुक्स निकाली। A feverish reference to index begin, और इंडेक्स की, पढ़ने लगा, मतलब थोड़ा थोड़ा पढ़ने लगा हमारे सामने ही। What poison did you say, आपने कौन सा जहर बताया? बेरियम कार्बोनेट, ओ यस, हाँ, बे, बे, बेरियम सॉल्ट्स, हाँ, barium carbonate, symptoms, paralysis, treatment, injection of. तो वो पढ़ रहा था यहाँ पे जो भी वर्ड्स मैंने बोले, ओ यस, हाँ, ये आ यस किसने कहा है, ये उस वेट ने कहा है, उस एनिमल डॉक्टर ने कहा है। बेरियम, बेरियम, वो इंडेक्स में ढूंढ रहा था कि बेरियम कार्बोनेट का इलाज कहाँ रख-, लिखा हुआ है अपनी बुक में। बेरियम सॉल्ट्स, हाँ ये देखो, ये बेरियम सॉल्ट्स आगे। फिर वो पूछता है आगे बेरियम कार्बोनेट पे, हाँ ये रहा बेरियम कार्बोनेट। बेरियम कार्बोनेट के सिम्टम्स फिर उसने पढ़े, हाँ पैरालिसिस हो जाता है, अ, उसको ट्रीटमेंट करनी पड़ती है, इस चीज़ का इंजेक्शन देना पड़ता है। यानी वेट को ट्रीटमेंट मिल चुकी थी। Just a minute sir, I will bring my syringe and the medicine. एक मिनट रुको सर, मैं अपनी मेडिसिन और अपनी सिरिंज लेके आता हूँ। और dash back to the car, फिर हम दोबारा कार की तरफ दौड़े, ब्रूनो के पास दौड़े दोबारा फिर से, ठीक है, जब हमें इलाज मिल गया तो। Bruno still floundering about on his stumps, Bruno अभी भी फ्लॉन्ड्रिंग कर रहा था। फ्लॉन्ड्रिंग का मतलब वो मूव नहीं कर पा रहा था, चल फिर नहीं पा रहा था, पैरालिसिस हो गया था उसके बॉडी पार्ट्स में। बट क्लियरली वीकनिंग रैपिडली, लेकिन साफ पता चल रहा था कि उसकी तबीयत और बिगड़ रही थी, वो कमज़ोर होता जा रहा था। सम वॉमिटिंग, वो उल्टी कर रहा था। हैवी ब्रीदिंग, जोर जोर से सांस ले रहा था। हीविंग फ्लैंक्स, हीविंग फ्लैंक्स का मतलब सांस लेने में तकलीफ से जुड़ी एक कंडीशन होती है ये heaving flanks. And gaping mouth, और उसका मुंह खुला हुआ था, वो जोर जोर से हाँफ भी रहा था। होल्ड हिम एवरीबडी, इसको पकड़ो सारे, मुझे इंजेक्शन लगाना है, कहीं ये हिले डुले ना। In goes the hypodermic, hypodermic का मतलब एक तरह की सिरिंज, एक तरह की सुई, लंबी सुई, भालुओं के लिए, जानवरों को लंबी सुई लगाई जाती होगी ना इंसानों से लंबी, तो हाइपोडर्मिक उसने अंदर डाल दी, उस भालू के अंदर वो सुई डाल दी। ब्रूनो स्क्वील्स, ब्रूनो जो है वो चीखता है, चिल्लाता है।
Ten C C of the antidote enters his system without a drop being wasted. दस सी सी, दस सी सी जो है वो अमाउंट है मेडिसिन का, कितना अमाउंट, ठीक है, दस सी सी वॉल्यूम की मेडिसिन उस बैर के शरीर के अंदर इंजेक्ट कर दी गई और एक भी बूंद वेस्ट नहीं हुई। Ten minutes later condition unchange, दस मिनट हमने वेट किया, बैर की कंडीशन में कोई सुधार नहीं आया, ठीक है। अनदर टेन सीसी इंजेक्टेड, फिर एक टेन सीसी का इंजेक्शन और दिया गया। दस मिनट के बाद ब्रीदिंग लेस टर्टस, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि अब जो उसकी ब्रीदिंग है वो थोड़ी सी काम हो गई थी, यानी जैसे वो पहले बुरी तरह हाँफ रहा था अब थोड़ा सा काम था। तबीयत तो अभी भी उसकी खराब थी लेकिन सुधार था तबीयत में। Bruno can move his arms and legs a little although he can not stand yet. Bruno अपनी थोड़ी बहुत आर्म्स और टांगे हिला पा रहा था लेकिन अभी उसमें इतना, अ, सुधार नहीं आया था कि वो खुद खड़ा हो सके। तीस मिनट के बाद Bruno gets up and has a great feed. Bruno खड़ा होता है और बहुत ज़बरदस्त खाना खाता है, जैसे कि उसको कई सालों तक कुछ खाने को ही ना मिला हो। He looks at us disdainfully, वो हमारी तरफ देखता है डिसडेनफुली। डिसडेनफुली का मतलब तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो, तुमने तो कुछ किया ही नहीं मेरे लिए। मतलब हमने जो कुछ किया उस बेबी बेयर के लिए, उसको उस चीज़ की कोई रिस्पेक्ट नहीं थी, ऐ-, इस तरीके का उसका बिहेवियर था। As much as to say what's barium carbonate to a big black bear like me. ऐसा लग रहा था कि जैसे वो ये कहना चाह रहा हो, ये थोड़ा सा बेरियम कार्बोनेट मेरे जैसे भालू का क्या कर लेगा, मैं इतना फिरोशियस जंगली जानवर हूँ, मेरे, मेरे को कुछ नहीं होता बेरियम कार्बोनेट से, तुम लोग तो वैसे ही, अ, जो है इतना हल्ला गुल्ला मचा रहे थे। ऐसा लग रहा था कि वो कहना चाह रहा हो। Bruno is still eating. Bruno जो है वो बहुत टाइम तक खाता रहा, अभी भी खा ही रहा है। Another time I found nearly one gallon of old engine oil which I had drained from the sump of the Studebaker. एक बार और ऐसे ही पुराना इंजन ऑयल निकाला था मैंने अपनी स्टूडाबेकर में से। स्टूडाबेकर एक पुरानी अमेरिकन कार है, काफ़ी फेमस है वहाँ पे, क्लासिक कार्स में आती है आजकल तो ये। तो स्टूडाबेकर, अ, मेरी पुरानी स्टूडाबेकर्स में से, मैं, बेकर में से मैंने ऑयल बदला था, उसका इंजन ऑयल बदला था, तो ए, लगभग, अ, एक गैलन जो है वो पुराना इंजन ऑयल मैंने निकाल रखा था। And was keeping as a weapon against the inroads of termites. और इंजन उसका इस्तेमाल मैं टर्माइट्स के खिलाफ, लकड़ी में जो दीमक लग जाती है उसको हटाने के लिए लकड़ी के अंदर मैं उसको डालने वाला था। ही प्रॉम्प्टली ड्रैंक द लॉट, उसने फटाफट वो सारा पी लिया। But it had no ill effects whatever, लेकिन उस इतना सारा इंजन ऑयल पीने के बावजूद भी उस बेर को कोई असर नहीं हुआ। ठीक है। The months, uh, rolled on and Bruno had grown many times the size he was when he came. महीने गुजरते गए और ब्रूनो जब वो आया था एज अ बेबी बेयर हमारे घर से, उसके मुकाबले वो बहुत बड़ा हो गया। यानी हम ये कह सकते हैं था तो वो जंगली जानवर ही, उसका साइज़ भी, बेयर का साइज़ भी इतना बड़ा होता है कि घर में पालतू बना के रखना उसको बड़ा मतलब प्रॉब्लमेटिक हो जाता है।
He had equalled the Alsatians in height, height में वो अल्सेशियन डॉग्स जितना बड़ा हो चुका था। एंड इवन आउटग्रोन देम, और बॉडी साइज के अकॉर्डिंग देखा जाए तो वो उनसे बड़ा, भारी और खतरनाक लगने लगा था। But was just as sweet, just as mischievous, just as playful, लेकिन वो उतना ही स्वीट, उतना ही शरारती और उतना ही प्लेफुल, खेल पसंद करने वाला बना रहा जैसा, जैसा कि वो बचपन में था। यानी वो बॉडी के अकॉर्डिंग तो ग्रो कर गया, लेकिन उसका नेचर वैसा ही प्लेफुल बना रहा जैसा कि वो शुरू से था। And he was very fond of us all, और वो हम सबको काफ़ी पसंद करता था, हम सबसे काफ़ी प्यार करता था। Above all he loved my wife, सबसे ज़्यादा वो मेरी वाइफ से अटैच्ड था। And she loved him too, और मेरी वाइफ भी उससे बहुत प्यार करती थी, उससे बहुत अटैच्ड थी। She had changed his name from Bruno to Baba, a Hindustani word signifying small boy. उसने अपना, उसने, अ, बड़ा होने के बाद ब्रूनो का नाम बदल के बाबा रख दिया। बाबा एक हिंदुस्तान का यानी हिंदी लैंग्वेज का वर्ड है जिसका मतलब होता है छोटे बच्चे को बाबा बोला जाता है हिं-, अ, हिंदी लैंग्वेज में, या सब आपको पता भी, ये आपको पता भी होगा, ठीक है। तो उसने उसका नाम ब्रूनो से बाबा रख दिया, अब ब-, नाम चेंज कर दिया, ठीक है। And he could do a few tricks too, और अब उसको कुछ ट्रिक्स भी सिखा दी थी, सिखा दी गई थी, जैसे कि at the command Baba wrestle, Baba box, he vigorously tackled anyone who came forward for a rough and tumble. जब उसे ये कहा जाता था कि बाबा बॉक्स करो, बाबा कुश्ती लड़ो, तो वो अपने सामने जो भी आता था उसके साथ एक रफ फाइट में इंडल्ज हो जाता था, यानी खेल खेल में उसको भी पता होता था कि मैं खेल रहा हूँ, एंड टम्बल, और उसको गिरा दिया करता था या फिर खुद गिर जाया करता था। Give him a stick and say Baba hold gun, और जैसे हम उसको कोई लकड़ी का टुकड़ा देते, कोई डंडी देते और कहते बाबा गोल्ड ये गन पकड़ो, he pointed the stick at you, वो आपकी तरफ गन की तरह, जैसे हम गन पकड़ते हैं वैसे आपकी तरफ स्टिक पकड़ लेता, ठीक है। Ask him Baba where is baby, अगर कोई उससे पूछता बाबा बच्चा कहाँ है, and he immediately produced and cradled, वो अचानक निकाल के लेके आता, affectionately a stump of wood which he had carefully concealed in his straw bed, वो अपने, अ, भूसे से, तूड़े से, घास से बने हुए बिस्तरे में से एक लकड़ी का टुकड़ा उठा के लाता और उसको बच्चे की तरह अपनी बाहों में झूला झूलाने लगता। जैसे कोई उसको कहता कि बाबा बेबी कहाँ है, बच्चा कहाँ है, तो वो तुरंत अपने, अ, घास फूस से बने हुए बिस्तर में से एक लकड़ी का टुकड़ा बन, उठा के लेके आता और उसको बाहों में बच्चे की तरह झुलाता और फिर हमें दिखाता। But he uh, but because of the tenants children, poor Bruno और Baba had to be kept chained most of the time. लेकिन सुरक्षा की दृष्टि से, सेफ्टी पर्पस के लिए, किराएदार रहते थे हमारे बंगलो, बंगलों में, उनके बच्चों की सेफ्टी के लिए हमें बाबा को चेन रखना पड़ता था, चेन से बांध के रखना पड़ता था।
Then my son and I advised my wife and friends advised her too to give Baba to the zoo at Mysore. फिर मैंने, मेरे बेटे ने मेरी वाइफ को और हमारे कॉमन फ्रेंड्स ने भी मेरी वाइफ को एडवाइस किया कि अब इतना बड़ा भालू घर में रखने के लिए सेफ्टी पर्पज़ से ठीक नहीं है, इसलिए आप उसको मैसूर में जो जू है उसको डोनेट कर दो। He was getting too big to keep at home. वो घर में रखने के लिए कुछ ज़्यादा ही बड़ा था। After some weeks of such advice she had last consented. कई हफ्तों तक समझाए जाने के बाद आखिरकार एक बार वो मान गई। Hastily and before she could change her mind a letter was written to the curator of zoo. इससे पहले कि वो अपना इरादा बदले, जल्दबाजी में मैंने मैसूर के जू के क्यूरेटर को, जो जू संभालता था, उसको मैंने लेटर लिखा। Did he want a tame bear for his collection? क्या आपको अपने जू में रखने के लिए एक पालतू भालू चाहिए? ही रिप्लाइड यस। उनका जवाब हाँ में आया। The zoo sent a cage from Mysore in a lorry a distance of 87 miles and Baba was packed off. Zoo ने एक लोरी भेजी, यानी एक ट्रक भेजा, उसमें एक पिंजरा भेजा, ठीक है, और 87 माइल्स का डिस्टेंस था लगभग हमारे घर से, 87 मील दूर था हमारे घर से वो, अ, जो ज़ू था। बाबा को उस पिंजरे में बंद करके हमने रवाना कर दिया, ज़ू को भेज दिया। We all missed him greatly. हमने उसको भेज तो दिया, लेकिन हम सबको बाबा की बड़ी याद आ रही थी। But in a sense we were relieved. लेकिन एक तरीके से हमने राहत की सांस भी ली थी कि घर में इतना बड़ा जानवर अब नहीं है। My wife was inconsolable, यानी मेरी वाइफ इतनी बुरी तरह रो रही थी, इतनी बुरी तरह सुरक रही, सुबक रही थी कि किसी भी म-, के भी मनाने से कंसोल नहीं हो पा रही थी वो, ठीक है। ब्रूनो से, बाबा से उसकी जो, आ, पार्ट हुई थी, बाबा से जो वो अलग हुई थी, उसको बहुत ज़्यादा दुख हुआ था। She wept and fretted, वो रोती रही। फ्रेटेड का मतलब होता है कि चिंता करती रही, वो कैसा होगा, किस हाल में होगा, खाना खाया कि नहीं होगा, ऐसे। For the first few days she would not eat a thing. पहले कुछ दिनों तक तो उसने कुछ खाया ही नहीं। Then she wrote a number of letters to the curator. फिर उसने लेटर्स लिखना शुरू कर दिया उस चिड़ियाघर के, उस जू के क्यूरेटर को। बाबा कैसा है? Back came the replies. Zoo का क्यूरेटर भी जवाब भेजा करता था, well but fretting, he refuses food too. सेहत तो उसकी ठीक है, लेकिन वो भी चिंतित सा दिखाई देता है, डिप्रेशन में दिखाई देता है, और वो भी अच्छे से खाना नहीं खा रहा है। After that friends visiting Mysore were begged to make a point of going to the zoo and seeing how Baba was getting along. उसके बाद मेरी वाइफ अपने दोस्तों से रिक्वेस्ट करती जो मैसूर जा रहे होते कि प्लीज़ आप लोग जू में ज़रूर जाना और देख के आना कि मेरे, मेरा जो बाबा है, मेरा जो पेट टेम बेयर है, मेरा जो टेम बेयर है वो कैसा है वहाँ पे। They reported that he was well but looked very thin and sad. उन्होंने कहा कि उसकी सेहत तो ठीक है लेकिन वो काफ़ी दुबला पतला नज़र आ रहा है, जैसा कि तुम्हारे घर में दिखता था उसके मुकाबले काफ़ी दुबला पतला हो गया है।
All the keepers at the zoo said he was fretting. जितने भी जू कीपर्स थे, जितने भी उसके रखवाले थे चिड़ियाघर में, जू में, वो सब कहते थे कि वो काफ़ी, वो किसी चीज़ की चिंता करता है, ठीक है, किसी चीज़ को लेके वो अनहैप्पी है, उदास रहता है। For three months I manage to restrain my wife from visiting Mysore. तीन महीनों तक मैं अपनी वाइफ को मैसूर जाने से रोकने में कामयाब रहा। Then she said one day, फिर एक दिन उसने कहा, I must see Baba, मुझे बाबा से मिलना ही है। Either you take me by car और I will go myself by bus और ट्रेन। या तो तुम मुझे गाड़ी से ले जाओ, कार से ले जाओ, नहीं तो मैं बस या ट्रेन में बैठ के खुद जा रही हूँ। So I took her by car, इसलिए मैंने कार निकाली और उसको मैसूर जू में बाबा से मिलाने ले गया। ठीक है। फ्रेंड्स हैड कंजेक्चर्ड, ज़्यादातर जो फ्रेंड्स थे हमारे, ठीक है, उनका ये मानना था कि वो उसको पहचानेगा नहीं, लेकिन जो कुछ भी होगा आगे हम पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। पार्ट टू का जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप में आपको मिल जाएगा। जाने से पहले वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए BrijBala Education यूट्यूब चैनल को, दबा दीजिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को, ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन पहुंचे आपके डिवाइस तक। Thank you for being with us, keep loving, keep supporting.